ऐलो फ्रेंस कैसे आप आशा है कि आप सब ठीक होगे तो आज आज हम आपको बताएंगे मिल्क पोडर से पहुती स्वादिश्ट और रंग बिरिंगे मिठाई किस्ता है और कैसे बनाई जाती है जो खाने में बहुती स्वादिश्ट अच्छे बन करते हैं तो आई ये आप देख सकते हैं हमारा की मेल्ट हो चुका है अब हम इसे डालेंगे एक ग्लास दूद तो देखिए मैंने दूद इसने डाल दिया है और अब मैं इसे बोईल होने दूंगी थोड़ा साम ताकि हमारे मिठाई काफी अच्छी बनकर तयार हो जब आप दूद गरम करके अब इसमें डालेंगे थोड़ा-थोड़ा मिल्क ओडर यह मैने अंगडवाडी का मिल्क ओडर लिया हुआ है आप पोई दम से सारा नहीं डालना है ठोड़ा-दोड़ा है तो जैसे कि मैंने आपको बताया था यह है पैकेट रिखेंटर होता है आप चाहों तो इसमें आध तो देखे फ्रेंस आप देख सकते हैं हमारा दूद और रण गी अच्छी से मेल्ट हो चुका है मिल चुके हैं आइमीन मिक्स हो चुके हैं अब उमें से इसी तरह हिलाती रहींगी और हमारा जो मिल्क पोडर इसे अच्छी से पकालेंगी फ्रेंस मिलकूर आपको इवी ब्रांड का ले सकते हैं, विटा का भी ले सकते हैं, या फिर एवरीडे का भी ले सकती हैं, उनसे भी आपकी मिठाई काफी अच्छी बनेगी. तो देखे, मैं इसे इसे तरह हिलाती ही रहूँगी, जब तक यह अच्छी से पक नहीं जाता हो, और हमारे मिठाई वाली कंडिशन में नहीं आ जाता है, तो देखे, इसका धीरे दीवे कलर भी चेंज हो रहा है, और यह हैं, बिल्कुर दोर जैसा होकर तयार हो रहा है, तो इसे धीर आपको लो फ्लेम पर ही पकाना है, आई फ्लेम पर बिल्कुल ही पकाना है, इससे कि आपकी मिठाई काफी अच्छी बन कर तयार होगी, तो देखे, मैंने इसने वन स्पून घीर डाल दिया है, तो और फिर से हम इसे इसी कंडिशन में ले आएंगे, कि हिलाते रह आपकी मिठाई काफी चिकने और काफी अच्छी बन कर तयार, इसलिए मैंने इसने घीर डाल दिया है, तो देखे, आप देख सकते हैं, बिल्कुल डो जैसे कंडिशन में धीरे-धीरे आच्छुका है, जो इसमें लंस हैं, बिल्कुल खतम हो चुके हैं, तो अभी मैं इसे दो-तिन मिन्ट और पकालूंगी, इस मिल्कॉडर की मिठाई बिल्कुल हमारी हलवाई जैसे मिठाई बन कर तयार होती है, मिल्कॉडर से, आप इस मिठाई को कभी भी किसी भी टाइम घर पी बना कर तयार कर सकते हैं, अगर आपकी घर में कोई भी महमान आ रहा है, और आप कि समझ में कुछ आ नहीं रहा है, तो आप इसे फटा-फट बना कर दे सते हैं, इसमें ज्यादा टाइम भी बिल्कुल नहीं लगता है, यह पांच से दर्स मिन्ट पर बिल्कुल तग्यार हो जाती है, तो अगर आपको फटा-फट कुछ मीठा बना कर देना है, तो आप इस इस रेस्पी को जरूर आजवाईएगा, और आप से आपको यह हलवाई के दुकान से लाने के जरूरत भी नहीं होगी, तो आप इस मिठाई को एक पार जरूर टाय के जिएगा, और कमाल की बात तो यह है, कि जो भी बैस्ट आपके इस मिठाई को खाएंगे, वो यह बता ह कि अपर ही निपाएंगे कि हलवाई के दुकान से मंगवाई हूए है, खर से घर पर बनाए हुए है, इसका टैस्ट बिल्कुल, हलवाई की मिठाई से बिल बढ़िया और अच्छा आता है, मिठाए को घर बना लेंगे तो आप हलवाई से मिठाई लाना ही भूल जाएंगे तो आप इसी तरह इस मिठाई को बना कर तयार करके आप घर पर ही एंजोई कीजिएगा तो देखे फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यह विल्किंग मिठाई की करनेशन बढ़ कर तयार हो चुका है अब मैं इसे थोड़ी दिर के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देती हूँ ताकि आप जो इसके सेप देना चाहो वो दे सको देखिए अंदर से ये बहुत ही चेटरीके से पख चुका है रेड कलर का हो फक Laug अब के आपनी हाथों पर लगाऊंगे चिकना B तो तेखिए, मैं अब अब हलका से आपने हाथों को चिकना कर लूगे इस परकार, और अब इसे इसमें सेख बोलूँगे, और जो शेप आप इसमें देना चाहों, दे सकती हो, पहले मैं इसे हलका चिकना करूँगी, ताकि ये अच्छे से इसकी जो सेप बनाना चाहों, वो जादा नहीं मिलकुल हाफ टीस्पून लेकिन घी आपको इसमें तभी डालना है जब आपको यह हल्का गर्म लगी अगर यह ठंडा हो चुका हो तो आप इसमें घी ना डालें फिर आप इसी तरह से बनाने के कोशिश करें आपके बच्चे कोगनेट और फिर नारियल वगरा खा लेते हैं तो आप इसमें थोड़ा सा नारियल भी मिला सकते हैं मैं इसमें नहीं मिला रही हूं क्योंकि मेरे बच्चों को बिल्कुर पसंद नहीं है नारियल तो देखिए आज हम इसका कुछ अलग ही इसका डिजाइन देंगे इस प्रकार मैं इंकी छोटी-छोटी सी बित्तियां बनाऊंगी तकि इस प्रकार मैं इसे प्लेट में रखत चंफी चुटी-चूटी सी जो हम बना रहे हैं क्योंकि आज गल आपको पता है मिठा कम एक खाया जाता है और इसी परकार अगर आप छोटी-छोटी ये मिठाए का डेजाइन बनाएंगी तो काफी बच्चे भी काफी खुश ओकर खाएंगी क्योंकि उन्हें भी अलग सा अगर किसी को कम मीठा खाना है तो इसी प्रकार यह है एक रोल लेकर खा सकता है तो देखी फ्रैंस मैंने इस सेप में बना कर तयार कर लिया है आप देख सकते हूं यह बिल्कुल छोटे-छोटे काफी अच्छे रोल्स बने हुए है और जैसे कि कोई ज्यादा बढ़ा नहीं खाना पसित करता तो यह चोटे-छोटे रोल्स अराम से एंज्याए कर सकते हैं तो इसको थोड़ा सा अच्छा सा वर्क देने के लिए मैं इसके उपर लगा लेती हूं चांदी का वर्क जिससे की दिखने में काफी अच्छे दिखेंगे और इसकी शोगी काफी अच्छी ल ज़िए गाने के ज़िए डिखने जिए आप आपके हाथ उपर एक शुराक जाता है क्योंकि यह है काफी सौफट और काफी नर्म होता है तो इसलिए आप इसे जह तक उसकी प्रकार कागत से ही लगाई तो देखें आप देख तके है हमारा चांदी का वर्क इस पर बहुत ह स्ब्सक्राइब करना सब्सक्राइब आपको हमारी नई वीडियो का लिंक मिलता रहें तो फ्रेंड्स अगली एक ऐसी हिंज़ रेस्पिक साथ फिर से आपसे मुलाकात होगी तब तक के लिए नमस्कार